दोस्तों, Groww एप्लीकेशन स्टॉक मार्केट का तेजी से बढ़ता हुआ स्टॉक ब्रोकर अपने सिंपल यूजर इंटरफेस और कम चार्जेस की वजह से काफी ज्यादा पॉपुलर होता जा रहा है और दिन प्रतिदिन इसके यूजर्स तेजी से बढ़ते जा रहे हैं। इवन मैं भी अपना सारा इन्वेस्टमेंट पिछले दो सालों से Groww एप्लीकेशन पर ही कर रहा हूं। तो आज के इस video में आपको बताऊंगा कि Groww एप्लीकेशन का यूज कैसे किया जाता है। अगर आप भी जानना चाहते हैं, आप बिगिनर्स हैं, तो video को पूरा एंड तक देखिएगा क्योंकि आपके लिए यह video बहुत ही हेल्पफुल होगा। चलिए आज का ये video स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, सबसे पहले इस एप्लीकेशन को डाउनलोड करके आपको अपना अकाउंट ओपन कर लेना है। इसका लिंक आपको video के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। इसके बाद आपको अकाउंट ओपन करने के बाद लॉगिन हो जाना है। Groww app के होम पेज में कुछ इस तरह से आप भी लॉगिन हो जाएंगे। इसके बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं एक्सप्लोर का ऑप्शन मिल रहा है, राइट साइड में डैशबोर्ड, यहाँ पर निफ्टी फिफ्टी का इंडेक्स और सेंसेक्स का इंडेक्स देखने को मिल रहा है। इसके नीचे आपको टॉप गेनर्स, जो कि आज के दिन में जो भी टॉप गेनर्स शेयर्स हैं वो आपको यहाँ पर देखने को मिल रहा है। सी मोर पर क्लिक करके आप पूरे शेयर्स को देख सकते हैं। इसके नीचे आपको फ्यूचर एंड ऑप्शन का ऑप्शन मिल रहा है, इस पर आप क्लिक करके यहाँ पर निफ्टी फिफ्टी या फिर बैंक निफ्टी में फ्यूचर एंड ऑप्शन कर सकते हैं ट्रेडिंग। इसके ऊपर मैंने सेपरेट video बनाया हुआ है, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, कैसे आपको फ्यूचर एंड ऑप्शन में ट्रेडिंग करना होता है। बैक करते हैं, यहाँ पर आईपीओ में भी आप अप्लाई कर सकते हैं। आईपीओ ओपन आईपीओ में अभी कोई भी आईपीओ ओपन नहीं है। अभी अपकमिंग यानी कि आने वाले जो आईपीओ हैं उनके नाम यहाँ पर शो कर रहे हैं केवल। अगर ओपन आईपीओ में रहता तो आप भी यहाँ पर ओपन आईपीओ में अप्लाई कर सकते हैं। इसके बाद आपको यहाँ पर बॉन्ड्स, गोल्ड बॉन्ड्स में भी आप इन्वेस्टमेंट करने का ऑप्शन मिलता है, जो कि आप यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर इन्वेस्ट कर सकते हैं गोल्ड बॉन्ड्स में भी। इसके नीचे आपको यहाँ पर स्टॉक्स इन न्यूज का ऑप्शन मिलता है। यहाँ पर स्टॉक्स इन न्यूज में जो भी शेयर्स आज के दिन में न्यूज में चल रहे हैं उनका लिस्ट आपको यहाँ पर देखने को मिल रहा है। इसके नीचे आपको आज के दिन में जो भी टॉप लूजर्स जो शेयर्स हैं उनका लिस्ट आपको यहाँ पर देखने को मिल रहा है। सी मोर पर क्लिक करके आप सारे टॉप लूजर्स शेयर्स को देख सकते हैं। इसके नीचे आपको वॉच लिस्ट का ऑप्शन मिलता है, आप यहाँ पर वॉच लिस्ट क्रिएट कर सकते हैं अपना। आप यहाँ पर देखिए मैंने Sunil sahu के नाम से अपना वॉच लिस्ट क्रिएट किया हुआ है। अगर आपको सारे वॉच लिस्ट के शेयर देखने हैं तो आपको ओपन वॉच लिस्ट पर क्लिक करना होगा। इसके बाद अगर आपको नया वॉच लिस्ट क्रिएट करना है तो इस पर क्लिक करके आपको यहाँ पर नीचे की तरफ क्रिएट न्यू वॉच लिस्ट पर क्लिक करना होगा। इसके बाद आप भी यहाँ पर से अपना वॉच लिस्ट क्रिएट कर सकते हैं। मैंने यहाँ पर अपना वॉच लिस्ट क्रिएट किया हुआ है और यहाँ पर शेयर्स भी मैंने ऐड करके रखे हुए हैं काफ़ी सारे। अगर आपको शेयर्स रिमूव करना है या फिर ऐड करना है तो सिंपली आपको इन पर क्लिक करना होगा। रिमूव करना है तो सिंपली आपको यहाँ पर क्लिक करना होगा। अब यहाँ पर आप यहाँ से क्लिक करके इसको रिमूव कर सकते हैं, ठीक है। और अगर आप किसी भी शेयर्स को ऐड करना चाहते हैं अपने वॉच लिस्ट में तो यहाँ पर देखिए मैंने बैक किया और मान लो कि इस शेयर्स को मैंने अपने वॉच लिस्ट में ऐड करना है तो ऐड करने के लिए सिंपली आपको यहाँ पर क्लिक करना होगा। आपका ये जो शेयर्स है वो आपके वॉच लिस्ट में ऐड हो जाएगा।
आई होप कि यहाँ तक आपको सब कुछ समझ में आ रहा होगा। अब यहाँ पर देखिए एक्सप्लोर के बाद आप डैशबोर्ड वाले सेक्शन में आ जाइए। डैशबोर्ड वाले सेक्शन में आएंगे तो आप यहाँ पर देखेंगे आपकी जो होल्डिंग्स है वो सारी चीज़ें आपको यहाँ पर देखने को मिलेंगी। अगर आप इस शेयर्स को सेल करना चाहते हैं तो सिंपली आपको यहाँ पर क्लिक करना होगा। आपको यहाँ पर सेल और बाय का ऑप्शन मिल जाएगा। अगर आपको इस शेयर्स को और भी बाय करना है तो सिंपली आपको बाय पर क्लिक करना होगा। सेल करना चाहते हैं तो सेल पर क्लिक करना होगा। इन शेयर्स को बाय करने के लिए और कैसे सेल किया जाता है उस चीज़ के लिए मैंने एक सेपरेट video बनाया हुआ है कि कैसे बाय और कैसे सेल किया जाता है। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको उसका भी लिंक मिल जाएगा। इसके बाद बात करते हैं यहाँ पर म्यूचुअल फंड के लिए। तो म्यूचुअल फंड में आपको आ जाना है यहाँ पर, और यहाँ पर आप देखेंगे तो पॉपुलर फंड्स में जो भी पॉपुलर म्यूचुअल फंड है उनका लिस्ट आपको यहाँ पर मिल जाएगा। ऑल म्यूचुअल फंड पे क्लिक करके आप सारे म्यूचुअल फंड देख सकते हैं। इसके बाद आपको यहाँ पर कलेक्शंस भी मिलता है जो कि high returns, tax saving, better than FD, ये सारी चीज़ें आपको यहाँ पर कलेक्शंस मिल जाती हैं। आप इन पर क्लिक करके सारे म्यूचुअल फंड देख सकते हैं जो कि हाई रिटर्न्स वाले म्यूचुअल फंड हैं। यहाँ पर और भी तरह तरह के यहाँ पर सेक्टर वाइज बांटे गए हैं, ठीक है ना, म्यूचुअल फंड्स को। यहाँ पर आप देखिए नीचे की तरफ क्विक एक्सेस में एनएफओ का ऑप्शन मिलता है, इंपोर्ट करने का ऑप्शन मिलता है और स्मार्ट सेव करने का ऑप्शन मिलता है। इसके नीचे आप यहाँ पर ऑल म्यूचुअल फंड्स को देख सकते हैं और यहाँ पर अपना वॉच लिस्ट, जैसे कि स्टॉक में हमने वॉच लिस्ट बनाया था वैसे आप भी यहाँ पर वॉच लिस्ट क्रिएट कर सकते हैं म्यूचुअल फंड के लिए भी। अब दोस्तों अगर आपने किसी भी म्यूचुअल फंड में इन्वेस्ट किया तो उसका डिटेल आपको डैशबोर्ड में देखने को मिलेगा। डैशबोर्ड पर आपको क्लिक करना होगा। इसके बाद आपका इन्वेस्टेड वैल्यू यहाँ पर देखने को मिलेगा, करंट वैल्यू यहाँ, और रिटर्न जो रहेगा वो आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा। आपका एसआईपी अगर कोई है तो आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा। अगर आपने कोई भी म्यूचुअल फंड में इन्वेस्ट किया है तो आपको यहाँ पर म्यूचुअल फंड का नाम दिखेगा और यहाँ पर इन्वेस्टेड वैल्यू और रिटर्न्स आपको यहाँ पर देखने को मिलेंगे। और यहाँ पर आपने कितने म्यूचुअल फंड में इन्वेस्ट किया है, टोटल नंबर्स ऑफ इन्वेस्टमेंट आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा। दोस्तों अब आपको यहाँ पर प्रोफाइल के ऑप्शन पर क्लिक करना है। प्रोफाइल में क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर अपना groww का बैलेंस दिखाएगा। तो यहाँ पर अगर आपके पास groww में बैलेंस नहीं है तो आप कोई भी शेयर्स बाय और सेल नहीं कर सकते। इसके लिए आपको ऐड मनी पर क्लिक करके पैसे ऐड करने होंगे। तो यहाँ पर ऐड मनी पर अगर आप क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पर ऑप्शन मिल जाएगा कितना पैसा आप ऐड करना चाहते हैं और किसके थ्रू आप ऐड करना चाहते हैं। तो यहाँ पर क्लिक करेंगे आपको सारे ऑप्शन यहाँ पर देखने को मिल जाएंगे। आप जिसके भी थ्रू चाहें आप यहाँ पर पेमेंट करके यहाँ पर ऐड कर सकते हैं अपने groww app के वॉलेट में। इसके नीचे आप अपने सारे ऑल ऑर्डर्स आप यहाँ पर चेक कर सकते हैं, म्यूचुअल फंड के हों या फिर स्टॉक मार्केट के हों, ठीक है। आप फ्यूचर एंड ऑप्शन करते हैं तो उसका भी आप यहाँ पर ऑर्डर पूरा का पूरा यहाँ पर देख सकते हैं। इसके नीचे आपको बैंक डिटेल्स देखने को मिलता है। इस पर क्लिक करके आप यहाँ पर देख सकते हैं कि आपका कौन सा बैंक यहाँ पर एडेड है। आप अगर दूसरा कोई बैंक ऐड करना चाहते हैं तो वो भी आप यहाँ से ऐड कर सकते हैं। अगर इस बैंक को रिमूव करना चाहते हैं तो आप यहाँ पर क्लिक करके और यहाँ पर डिलीट के बटन पर क्लिक करना होगा। आपका ये जो बैंक है वो यहाँ से डिलीट हो जाएगा और दूसरा बैंक आपको ऐड करने का ऑप्शन मिल जाएगा।
बैक करते हैं, यहाँ पर से आप रेफर करके भी पैसे कमा सकते हैं। जैसे कि आप यहाँ पर रेफर एंड अर्न पर क्लिक करेंगे, इसके बाद नीचे की तरफ आपको इनवाइट विया व्हाट्सएप का ऑप्शन मिलता है। आप यहाँ से रेफर पर क्लिक, इस पर क्लिक करके व्हाट्सएप पर रीडायरेक्ट हो जाएंगे और वहाँ पर आपका एक लिंक सेंड होगा। उस लिंक के थ्रू अगर आपका फ्रेंड अपना अकाउंट बनाता है डीमेट अकाउंट groww एप्लीकेशन पर, तो आपको as a referral hundred rupees पर रेफर आपको मिल जाएंगे। जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं, मैंने रेफर करके दस हजार सात सौ रुपये अभी तक टोटल अर्न किया हुआ है और दो सौ पाँच लोगों का अभी तक अकाउंट पेंडिंग में पड़ा हुआ है। ये लोग जब अपना अकाउंट बनाएंगे तो पर रेफर हंड्रेड रुपीज़ के हिसाब से मुझे मिल जाएंगे। मैंने टोटल अभी तक तीन सौ बारह लोगों को रेफर किया हुआ है। अब यहाँ पर देखते हैं, आगे बात करते हैं तो हेल्प एंड सपोर्ट वाले सेक्शन में आपको हेल्प का जरूरत पड़ता है। अगर कोई भी दिक्कत आता है, कोई भी प्रॉब्लम आता है म्यूचुअल फंड, स्टॉक्स, अकाउंट से रिलेटेड, पेमेंट से रिलेटेड, गोल्ड से रिलेटेड, तो आप यहाँ पर अपना हेल्प ले सकते हैं, ग्रो वालों से बात कर सकते हैं टिकट रेस करके। अगर मान लो स्टॉक से रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम है तो यहाँ पर क्लिक करेंगे। इसके बाद आईपीओ से रिलेटेड है, मार्जिन से रिलेटेड है, क्या चीज़ से रिलेटेड आपका दिक्कत आ रहा है डीमेट अकाउंट से रिलेटेड, तो वो आप यहाँ पर से टिकट रेस करके उनसे बात कर सकते हैं। या फिर कॉन्टैक्ट नंबर भी इनका होता है जिसको मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, वहां से आप लोग इनका मोबाइल नंबर नोट डाउन कर सकते हैं और कॉल करके बात कर सकते हैं इनसे। बैक कर लेते हैं। यहाँ पर इसके नीचे आपको रिपोर्ट का ऑप्शन मिलता है। रिपोर्ट के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो आपको सारे रिपोर्ट्स देखने को मिल जाएंगे, टैक्स फाइलिंग से रिलेटेड, म्यूचुअल फंड से रिलेटेड या फिर स्टॉक से रिलेटेड। किसी भी म्यूचुअल फंड या फिर स्टॉक्स का अगर आपको क्या चाहिए, रिपोर्ट चाहिए, तो आप यहाँ से रिपोर्ट डाउनलोड कर सकते हैं। कब से कब तक का आपको प्रॉफिट एंड लॉस का रिपोर्ट चाहिए, आप यहाँ पर से डेट डाल दीजिए और यहाँ पर डाउनलोड पर क्लिक कर दीजिए, आपको इसका रिपोर्ट डाउनलोड हो जाएगा। आप वहाँ से पीडीएफ के फॉर्म में इसको देख सकते हैं। और दोस्तों आपको यहाँ पर आपके अकाउंट का डिटेल यहाँ पर देखने को मिलता है। जैसे ही आप यहाँ पर क्लिक करेंगे आपके अकाउंट का सारा डिटेल आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। दोस्तों अगर आपको कोई भी शेयर्स बाय या सेल करना है तो उसके लिए मैंने सेपरेट video बनाया है, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। अगर आपको फ्यूचर एंड ऑप्शन में ट्रेडिंग करना है तो उसका लिंक भी आपको video के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। आई होप कि आपको यह video पसंद आया होगा। अगर video पसंद है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। अभी के लिए इस video में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट video में, तब तक के लिए Jai Hind, जय भारत।